नमस्ते दोस्तों, वेट कूम बैग आप लोगों ने बहुत सारे नावरतने कुलमा खायों के लेकिन आज हम ने लाएं, आप लोगों के लिए वाइक नावरतने कुलमा आया दोस्तों खाते हैं और इसका मजा लेते है आप इस चैनल पे नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए घंती जुरूद वैता है कि आपको पहला नोटिफिकसर मिल सेक्षिए हमारे वीडियो के एक लाइक और स्याग कीजिए हमने एक कटवरा गाजर लिये हैं एक कटवरा ग्रीन माटर्स लिये हैं एक कटा हुआ आलू लिये हैं एक कटवरा बीन्स लिये हैं एक बड़ा बावल कॉलिफ्लावर लिये हैं एक कप कैसू लिये हैं भीगा हुआ कैसू हमने यहाँ पर कुछ खिसमिस लिये हैं एक बेलीफ लिये हैं कुछ इलाइच लिये छोटे इलाइची कुछ काली मिर्ची, कुछ लोंग और कुछ डाल ची लिए हैं हमने यहाँ पर कटा हुआ पनी लिए हैं और कुछ ग्रीन ची लिए हैं हमें यह सब चीद चाहिए वाइट नवरतन कोर्मा बनाने के लिए आये दोस्तों बनाते हैं पहले हम कैस्यू को डाल कर ब्लेंड चाहर में ब्लेंड कर लेते हैं एक कड़ाई लेते हैं कड़ाई में टू टेबल स्पून ओयल लेंगे अब इसमें जितने सारे वेजिटेबल लिए थे सब को हमने यहाँ पर फ्राइब करेंगी अब लोगों पयता होगा कच्छा बेजिडिवल का थोड़ा डिुपरेंस वादा था, इसलिए Wait 10 मिनिट तक कवर कर लेते हैं अब कवर निकलते हैं देखिए कवर लिए हैं ता कि जल्दी जल्दी fry हँआ जाए यहाँ पर हमें इसको फ्राइब करना है यहां पर थोड़ा थोड़ा फ्राइब करें वेजीटबल कर, क्यूंकि कच्चा स्वाद आता है, कच्चा स्मेल जो आता है, इसका हट जाए, अभी इसको फ्लेट में निकाल लेते हैं, हमारा फ्राइब हो चुका है, उसी कड़ाई में हम यहां पर वान टेबल स्पून आयल यहां पर फ्राइब कर रहे हैं, अब इसको फ्लेट में निकाल लेते हैं, उसी कड़ाई में हम यहां पर वान टेबल स्पून आयल लेंगे, आयल लिये हैं, अब इसमें बेर लीफ को, और तो काली मिर्ची, चार काली मिर्ची लिये हैं, कुछ इलाई ची लिये हैं, कुछ लोंग लिये हैं, कुछ डाल चीनी लिये हैं, इस सब को हम यहां पर फ्राइब करेंगे, अब इसमें ग्रीन चीली को डालेंगे, हम यहां पर फ्राइब कर लें, आफ इसमें कैस्यू का पेस्ट डाल रहे हैं, थुड़ा पार पानी देगे हैं, позволanने वेजेडाब्ल को डालेंगे, हम ने वेजेडाब्ल को पहले मिक्स करेंगे आप इसको कवर कर लेते हैं ताकि यह पक जाए देखिए हमारा पक गया है अब इसमें क्यासियो आप चाहे तो डाल सकते हैं लेकिन आमने आप पर ग्रीन मटर्स और किसमी इसको डाल रहे हैं पनीच को अब डाल देंगे इसमे स्वाद के मुत्यमिक यहां पर नमक डाल रहे हैं अब इसमें एक कप पानी देंगे हमारा ग्रेवी सुख गया था इसके हमें आप पर एक कप पानी दे रहे हैं अब इस सब को हमें आप पर अच्छे से मिक्स करेंगे इसको कवर कर लेते हैं ताकि यह पक जाए देखिए हमारा पक गया है अब इसमें आप गरम मसाला डालकर इसको थोड़ा मिक्स कर लेते हैं इसको पांच मिनिट तक कवर कर लेते हैं देखिए हमारा बन गए वाइट नवरतन कॉर्मा आएए दोस्तों खाते हैं बहुत टेस्टी बनाएए कुद खाये सबको खिलाये सुस्त खाये सुस्त रहे थैंक यू दोस्तों पर वाचिंग हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिप केले और घंटा ज़रूर दबाये ताकि लाटेस्ट नोटिफिकेस आपको पहले आए हमारे वीडियो को एकलाये कीजिए और स्या कीजिए ताकि सुख खा सकी आपकी जैसे नवरतन गुर्मा आप ये चैनल पर नहीं है तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए घंटी ज़रूर दबाये ताकि सबसेर पहले नोटिफिकेस आपको मिले की जए को अsalतको है तो ऊकत्ता है उनका ज़रूर ताकि झाली कव्टा वाज ह संसर दंटार शगलद मेरा हो वाले को इसक्तार koly बसलद 된 कीजए बस्टाइब